अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हरी मिर्चों वाला keema aloo। तो चलें चलते हैं, देखते हैं डिफरेंट स्टाइल में कैसे बनता है ये। लेकिन अगर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। चलते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ मैंने आधा किलो keema लिया है, मोटी मशीन का है। तीन midyum saiz की प्याज लिए, हाफ डाल देंगे हम, हाफ बाद में यूज़ करेंगे। एक टमाटर है जिसे मैंने चॉप कर लिया था। 10 से 12 हरी मिर्चें हैं, हाफ डालेंगे, हाफ बाद में यूज़ करेंगे। 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट है, आधा tsp chili flakes, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून भर के garam masala, 1 tsp ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून धनिया, साबुत धनिया, 10 से 12 काली मिर्चें, 2 स्टिक डाली है मैंने यहाँ दालचीनी की। हस्ब ज़ायका नमक यूज़ करेंगे। बस इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इनको मसालों को। यहाँ मैंने हरी मिर्चों और प्याज का keema बनाया ये, तो इसमें हम लाल मिर्चें ऐड नहीं करेंगे। बस इस तरह से इसको मिक्स करना है। जब सब मिक्स हो जाएगा तो हम इसको अब ऐड कर देंगे अपने पैन में। यहाँ मैंने एक पैन लिया है, इसमें 1.5 कप oil डालेंगे। Oil मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है। ये जो हमने मैरिनेट किया था अपना keema, सारा इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम 2 कप पानी ऐड कर देंगे। मेरे यहाँ मोटा keema था इसलिए मैंने 2 कप लिया है। आपका अगर बारीक keema हो मशीन का तो आप 1 कप डालिएगा। बस इसे हम कवर कर देंगे एक बॉयल आने तक हाई फ्लेम पर। यहाँ मैंने इसको कवर कर दिया है। 10 मिनट के बाद इसको देखते हैं। यहाँ देखें एक बॉयल आ चुका है। बस इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से, सारे मसाले बिल्कुल मीडियम टू लो पर हम इसको छोड़ देंगे गलने तक। यहाँ देखिए मेरा हाफ पानी ड्राई हो चुका है। तो बस इस स्टेज पे हम अपने आलू ऐड कर देंगे। आलू को मिक्स करेंगे और इसको कवर करके रख देंगे गलने तक। यहाँ मैंने आलू छोटे चॉप किए थे। ये देखें दस मिनट हो चुके हैं। अब हमारा पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है, आलू भी गल चुके हैं। तो यहाँ जो मैंने कच्ची प्याज और हरी मिर्ची बचाई थी वो ऐड कर देंगे। अच्छे से इसको भून लेंगे। इसको अब भूनना है हमें, अच्छे से भूनेंगे इसको। अगर अब यहाँ आपको पानी कम लगे तो आप पानी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। यहाँ देखें अच्छे से भून गया हमारा। मुझे पानी कम लगा था तो मैंने दो घुट पानी इसमें डाल दिया है। फ्राई करेंगे इसको। मैंने अदरक की स्लाइस काटी थी जो इसको भूनते वक्त डालेंगे हम। यहाँ धनिया डाल देंगे थोड़ा सा। धनिया चॉप किया था मैंने ये। बस इसको मिक्स करना है और एक से दो मिनट तक हम इसको कवर करके रख देंगे। यहाँ देखें अच्छे से ये भून चुका है। बस इसको एक से दो मिनट तक हम कवर कर देंगे और फिर देखते हैं अपने कीमे को। यहाँ देखें ऑयल ऊपर आ चुका है। हमारा कीमा आलू रेडी है। हरी मिर्चों वाला कीमा आलू है ये, बहुत ही मज़ेदार बनता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर में। गार्निश करते हैं। यहाँ मैंने जो थोड़े थोड़े से धनिया और अदरक के स्लाइस बचाए थे तो वो डाल देंगे हम। अगर आपको मेरी ये छोटी सी रेसिपी अच्छी लगी है आलू कीमे की तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में छोटी सी रेसिपी के साथ, मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।